जी हाँ दोस्तों, नमस्कार। आपको बताएं कि डब्ल्यूपीएल का दूसरा सीजन आज से शुरू हो रहा है। जी दोस्तों, घरेलू महिला T twenty league women premier league के दूसरे सीजन की शुरुआत आज से हो रही है। टूर्नामेंट में कुल पांच फ्रेंचाइज टीम भाग ले रही हैं। Mumbai Indians, Royal Challenger Bengaluru और गुजरात जायंट्स, दिल्ली कैपिटल्स और यूपी वॉरियर्स की टीमें हिस्सा ले रही हैं। जी दोस्तों, आपको बताएं कि इस टूर्नामेंट में कुल 22 मुकाबले होंगे जी, और लीग स्टेज के 20 मैच खेले जाएंगे। एक मैच एलिमिनेटर होगा और एक फाइनल मुकाबला होगा। पहले मुकाबले में मौजूदा चैंपियन टीम मुंबई इंडियंस का सामना उपविजेता, पिछली उपविजेता दिल्ली कैपिटल से होगा। जी हां दोस्तों, यह मैच आज 23 फरवरी को खेला जाएगा। मैच से पहले रंगारंग ओपनिंग सेरेमनी भी होगी, जिसमें बॉलीवुड के स्टार शाहरुख खान और कार्तिक आर्यन, सिद्धार्थ मल्होत्रा, टाइगर श्रॉफ, शाहिद कपूर और वरुण धवन परफॉर्म करते हुए नजर आएंगे। जी हां दोस्तों, टूर्नामेंट शुरू होने से पहले आपको बताएं कि इस टूर्नामेंट में पांच टीमें भाग ले रही हैं और यह टूर्नामेंट का दूसरा सीजन है जो मात्र दो शहरों में आयोजित होगा। जी हां दोस्तों, बेंगलुरु और दिल्ली में खेला जाएगा पूरा सीजन। बेंगलुरु का एम चिन्नास्वामी स्टेडियम 11 मैचों की मेजबानी करेगा। जी हां दोस्तों, इसके बाद कारवां नई दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में शिफ्ट हो जाएगा और वहां अंतिम 11 मैच खेले जाएंगे। वहीं प्लेऑफ और फाइनल के निर्णायक मैच भी खेले जाएंगे नई दिल्ली अरुण जेटली स्टेडियम में। जी हां दोस्तों, आपको बताएं कि पिछला पूरा सीजन मुंबई में हुआ था, लेकिन इस बार एक भी मैच मुंबई में नहीं हो रहा है। तो दोस्तों आपको बताएं कि पहले सीजन की तरह ही पांच टीमें कुल 22 मैच खेलेंगी। इसे दूसरे सीजन में ग्रुप स्टेज के अपने आठ मैचों में सभी टीमें आपस में दो दो बार भिड़ेंगी। लीग राउंड के बाद टॉप पर रही टीम सीधे फाइनल में पहुंचेगी, जबकि दूसरे और तीसरे नंबर की टीम फाइनल के लिए, फाइनल में जगह बनाने के लिए एक मैच प्ले ऑफ मैच खेलेगी। जी हां दोस्तों, आपको बताएं कि गुजरात जायंट्स ने अनकैप्ड ऑलराउंडर काशवी गौतम को दो करोड़ रुपए में खरीदकर चौंका दिया था, लेकिन वो चोटिल होने के कारण इस टूर्नामेंट से बाहर हो गई हैं, जबकि वृंदा दिनेश पर यूपी वॉरियर्स ने 1.3 करोड़ रुपए खर्च किए हैं। जी हां दोस्तों, आपको बताएं कि न्यूजीलैंड दौरे पर इंग्लैंड की कप्तान हीथर नाइट ने टूर्नामेंट से अपना नाम वापस ले लिया है, क्योंकि वो न्यूजीलैंड दौरे के लिए खेल रही हैं। जी हां दोस्तों, लारेन बेल भी इसी वजह से नहीं खेल रही हैं और kangaroo allrounder Kim Garth, pacer Lauren Cheatle और वेस्ट इंडीज की ऑलराउंडर डी एंड्रा डोनिट टूर्नामेंट का हिस्सा नहीं है। जी हां दोस्तों, आपको बताएं कि भारत की देविका वैद्य पिछले साल 1.6 करोड़ रुपए में बिकने के बाद इस साल अनसोल्ड रही है। जी हां दोस्तों, आपको बताएं कि Harmanpreet Kaur मुंबई की कप्तान है और मेग लेनिंग दिल्ली की कप्तान है। स्मृति मंधाना RCB की, एलिसा हीली यूपी की और बेथ मूनी गुजरात की कप्तान रहेंगी इस टूर्नामेंट में। जी हां दोस्तों, आपको बताएं कि पिछले सीजन में मुंबई की Saika Ishaque और RCB की श्रेयंका पाटिल ने शानदार प्रदर्शन के दम पर इस साल टीम इंडिया के लिए डेब्यू कर लिया है दोनों को पिछले साल 10 लाख के बेस प्राइस पर खरीदा था। नए नियम के तहत आपको बताएं कि इंडिया डेब्यू के बाद 30 लाख प्रति सीजन मिलेंगे इन खिलाड़ियों को। जी हां दोस्तों, आपको बताएं कि भारत के अलावा सबसे ज्यादा ऑस्ट्रेलिया की तेरह खिलाड़ी हैं, जिनमें से तीन कप्तान भी हैं। दिल्ली में सबसे ज्यादा चार ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी हैं, जबकि अन्य तीन टीमों में तीन तीन कंगारू हैं, कंगारू खिलाड़ी हैं। जी हां दोस्तों, मुंबई में एक भी ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी नहीं है। इसके अलावा टूर्नामेंट में छह खिलाड़ी इंग्लैंड और पांच खिलाड़ी साउथ अफ्रीका की हैं। जी हां दोस्तों, आपको बताएं कि इस टूर्नामेंट के सभी मैच शाम साढ़े सात बजे से शुरू होंगे। टूर्नामेंट में एक भी डबल हेडर नहीं है, यानी एक दिन में दो मुकाबले नहीं खेले जाएंगे, यानी कि किसी दिन भी दो मुकाबले एक साथ नहीं खेले जाएंगे। जी हां दोस्तों, इस टूर्नामेंट में आज से शुरू हो रहा है और पहला मैच बेंगलुरु और दिल्ली में होगा। जी हां दोस्तों, पहला मैच मुंबई इंडियंस और दिल्ली कैपिटल के बीच खेला जाएगा। वीमेन प्रीमियम लीग के दूसरे सीजन की आगाज आज से हो रही है। पहला match defending champion Mumbai Indians और दिल्ली कैपिटल के बीच बेंगलुरु में खेला जाएगा। जी हां दोस्तों, आपको बताएं कि आज से शुरू होने वाले टूर्नामेंट के सभी मुकाबले बेंगलुरु के चिन्नास्वामी स्टेडियम और दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में खेले जाएंगे और फाइनल मैच 17 मार्च को दिल्ली में खेला जाएगा। पिछली बार पूरा सीजन मुंबई में हुआ था, लेकिन इस बार एक भी मैच मुंबई में नहीं होगा। पहले सीजन की तरह इस सीजन में भी पांच टीमें भाग ले रही हैं और कुल 22 मैच खेले जाएंगे। भारतीय वीमेन टीम की कप्तान और ऑलराउंडर Harmanpreet Kaur डब्ल्यूपीएल की मौजूदा चैंपियन की कप्तान है। हरमनप्रीत के नेतृत्व में मुंबई इंडियन ने पहले सीजन का खिताब जीता था। मुंबई इंडियन ने एक बार फिर Harmanpreet Kaur पर दाव लगाया है और वह आगामी सीजन में भी मुंबई इंडियन फ्रेंचाइज का नेतृत्व करेंगी। और दोस्तों, मुंबई इंडियन अपना खिताब बचाने के लिए आज पहला मैच खेलेगी। जी हां दोस्तों, आज से हो रही है इस टूर्नामेंट की आगाज। मुंबई ने इस सीजन में Shabnim Ismail एक पॉइंट बीस करोड़ रुपए में खरीदी है, एम साजना पंद्रह लाख में, Amandeep Kaur दस लाख में, Fatima Jaffer दस लाख में और कीर्तना बालाकृष्ण दस लाख में खरीदी है और टीम में शामिल किया है। जी हां दोस्तों, स्टार भारतीय सलामी बल्लेबाज स्मृति मंधाना महिला प्रीमियर लीग में रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु यानी RCB का नेतृत्व करेंगी। स्मृति मंधाना ने 2023 में महिला प्रीमियर लीग के पहले सीजन में टीम की कप्तानी की थी। पांच टीमों की टेबल में RCB चौथे स्थान पर रही थी। रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु अपने आठ लीग मैचों में केवल दो ही जीत सकी थी। दोस्तों, पिछले सीजन RCB के लिए कुछ खास नहीं रहा। दिल्ली कैपिटल्स डब्ल्यूपीएल सीजन के फाइनल में दिल्ली कैपिटल को मुंबई इंडियन के खिलाफ सात विकेट से हार मिली थी और मैग लेनिंग ने दिल्ली कैपिटल की महिला प्रीमियर लीग के फाइनल में पहुंचाया था। मैग लेनिंग आगामी WPL2024 सीजन में एक बार फिर दिल्ली की कप्तानी करते हुए नजर आएंगी।
गुजरात जायंट्स ने वीमेन प्रीमियम लीग 2024 के लिए बेथ मूनी को फिर से अपना कप्तान घोषित किया। जी हां दोस्तों, ऑस्ट्रेलियाई wicketkeeper Beth Mooney Gujarat Giants का नेतृत्व करना जारी रखेंगी। जी हां दोस्तों, डब्ल्यूपीएल 2024 में गुजरात जायंट्स की कप्तान होंगी बेथ मूनी, ऑस्ट्रेलियाई विकेट कीपर। जी हां दोस्तों, यूपी वॉरियर्स ने इस सीजन के लिए अपनी कप्तान एलिसा हीली को बनाया है। इस सीजन में भी एलिसा हीली पर भरोसा जताया है दोस्तों, और यूपी वॉरियर्स का 2023 में डब्ल्यूपीएल अच्छा रहा था और उसने प्ले ऑफ के लिए क्वालिफाई किया था। यूपी वॉरियर्स ने अपने आठ लीग मैचों में से चार जीते और पॉइंट में पॉइंट टेबल में तीसरे स्थान पर रही थी। तो दोस्तों, काशवी गौतम सीजन की सबसे महंगे भारतीय खिलाड़ी हैं। काशवी गौतम और वृंदा दिनेश की नीलामी ने सभी को चौंका दिया था। काशवी गौतम दो करोड़ रुपए और वृंदा दिनेश एक पॉइंट तीस करोड़ रुपए में बिकी हैं। इन दोनों की बेस प्राइस दस दस लाख थी। काशवी गुजरात जायंट्स और वृंदा यूपी वॉरियर्स में शामिल हुई। तो दोस्तों, आपको बताएं कि काशवी गौतम चोटिल होने के कारण इस टूर्नामेंट से बाहर हो गई हैं और विदेशी खिलाड़ियों में एनाबेल सदरलैंड दो करोड़ रुपए में दिल्ली की टीम में शामिल हैं। तो दोस्तों, आज इस सीजन का पहला मैच मुंबई इंडियन और दिल्ली कैपिटल के बीच खेला जाएगा बेंगलुरु के मैदान पर। जी हां दोस्तों, नमस्कार। आपको बताएं कि डब्ल्यूपीएल का दूसरा सीजन आज से शुरू हो रहा है। जी दोस्तों, घरेलू महिला T twenty league women premier league के दूसरे सीजन की शुरुआत आज से हो रही है। टूर्नामेंट में कुल पांच फ्रेंचाइज टीम भाग ले रही हैं। Mumbai Indians, Royal Challenger Bengaluru और गुजरात जायंट्स, दिल्ली कैपिटल्स और यूपी वॉरियर्स की टीमें हिस्सा ले रही हैं। जी दोस्तों, आपको बताएं कि इस टूर्नामेंट में कुल 22 मुकाबले होंगे जी, और लीग स्टेज के 20 मैच खेले जाएंगे। एक मैच एलिमिनेटर होगा और एक फाइनल मुकाबला होगा। पहले मुकाबले में मौजूदा चैंपियन टीम मुंबई इंडियंस का सामना उपविजेता पिछली उपविजेता दिल्ली कैपिटल से होगा। जी हां दोस्तों, यह मैच आज 23 फरवरी को खेला जाएगा। मैच से पहले रंगारंग ओपनिंग सेरेमनी भी होगी, जिसमें बॉलीवुड के स्टार शाहरुख खान और कार्तिक आर्यन, सिद्धार्थ मल्होत्रा, टाइगर श्रॉफ, शाहिद कपूर और वरुण धवन परफॉर्म करते हुए नजर आएंगे। जी हां दोस्तों, टूर्नामेंट शुरू होने से पहले आपको बताएं कि इस टूर्नामेंट में पांच टीमें भाग ले रही हैं और यह टूर्नामेंट का दूसरा सीजन है जो मात्र दो शहरों में आयोजित होगा। जी हां दोस्तों, बेंगलुरु और दिल्ली में खेला जाएगा पूरा सीजन। बेंगलुरु का एम चिन्नास्वामी स्टेडियम।